इन सबको परिभाषित करने के बाद और समझने के बाद अगला बिंदु है राष्ट्रीय आत्मनिर्णय। राष्ट्रीय आत्मनिर्णय, इसके क्या मायने हैं? राजनीति के जो विद्वान हैं और जो राजनेता हैं, उनके सामने ये एक बड़ा महत्वपूर्ण प्रश्न रहता है। राजनीति से जुड़े हुए लोग और जो पॉलिटिक्स से जुड़े हुए लोग हैं, राजनेता लोग हैं, उनके सामने प्रश्न ये है कि क्या प्रत्येक राष्ट्रीय समुदाय या राष्ट्र का ये प्राकृतिक अधिकार है कि वह एक स्वशासित राज्य हो? स्वशासित राज्य और प्राकृतिक अधिकार, नेचुरल राइट, क्या हर राष्ट्रीय समुदाय के लिए ये नेचुरल राइट है? हर राष्ट्र के लिए क्या ये प्राकृतिक अधिकार है कि उसका जो राज्य है वह स्वशासित हो? ये एक सामने इन लोगों के मन में एक विचार आता है, बार-बार सवाल आता है। क्या हर एक राष्ट्रीय समुदाय एक प्रभुत्व संपन्न राज्य बनने का हकदार है? मैं पुनः दोहरा रहा हूं, हर एक राष्ट्रीय समुदाय एक प्रभुत्व संपन्न राज्य बनने का हकदार है क्या? जब ये सवाल उठता है तो आपके मन में आ, वह चित्र सामने आना चाहिए जिसमें भारतीय समुदाय के लोग विभिन्न देशों में हैं और विभिन्न देशों में रहते हुए वो भारत के राष्ट्र से जुड़े हुए हैं। तो क्या ये सब एक होकर क्या उनको ये अधिकार है, प्राकृतिक अधिकार, as a matter of nature, natural right, कि अपने को वो सर्व प्रभुत्व संपन्न कह सकें? फ्रांस का शासक नेपोलियन, आपने सुना होगा, बहुत प्रसिद्ध Napoleon Bonaparte, Napoleon Bonaparte, France. जब वो 1814 में पराजित हुआ तो वियना कांग्रेस की बैठक शुरू हुई। 1814, मैं बात कर रहा हूं लगभग 200 साल पूर्व की, जब नेपोलियन को यूरोप की सेनाओं ने मिलकर उसको पराजित किया, जिसमें नेल्सन उसका जनरल था उस सेना का, इंग्लैंड की सेना का, उसने नेपोलियन की सेना को पराजित किया। तो जब उसको हराया तो हराने के बाद वियना नाम की जगह में, जो ऑस्ट्रिया की राजधानी है, वहाँ पर एक कॉन्फ्रेंस हुई, एक बैठक हुई, और उस बैठक का मुद्दा था कि नेपोलियन के साथ क्या किया जाए जो पराजित हुआ है, जिसे पराजित किया गया है। और नेपोलियन ने जिस तरीके से यूरोप के नक्शे को बदल दिया था, उस नक्शे के साथ क्या किया जाए, अर्थात जो नई सीमा रेखाएँ विभिन्न देशों के लिए नेपोलियन ने खींची थी उन देशों को पराजित करने के दौरान, तो क्या उन सीमा रेखाओं को यथावत रहने दिया जाए या उसमें कुछ परिवर्तन की आवश्यकता है। इन मुद्दों को लेकर वियना कांग्रेस बैठी 1814 में, जो लगभग करीब एक साल चली, जून 1915 तक। वियना कांग्रेस में जो फैसले लिए गए थे उसमें विभिन्न देशों की सीमाओं में अत्यधिक बदलाव किया गया। उन फैसलों के तहत विभिन्न देशों की सीमाओं में बहुत ज़्यादा बदलाव किया गया। अंग्रेजी में इसे कहते हैं redrawn the map of Europe. Europe के नक्शे को पुनः ड्रॉ किया गया। विभिन्न देशों के जो सीमाएँ हैं उनमें काफ़ी बदलाहट की गई। वियना कांग्रेस के समय से ही यूरोप की राजनीति में एक राष्ट्र और एक राज्य की कल्पना सामने आई प्रभावशील रूप से। ये जो मुद्दा, ये जो बात हो रही है वो इस बात को लेकर इसलिए हो रही है कि वियना कांग्रेस में का मुद्दा ये था कि क्या राज्य और राष्ट्र एक ही हों, और यदि एक हैं हों तो उसके लिए जरूरी है कि हम यूरोप के विभिन्न देशों के नक्शे की जो सीमाएँ हैं उसमें परिवर्तन करें, यानी राष्ट्र और राज्य एक रखें। तो ये उसका सिद्धांत था, एक राष्ट्र एक राज्य, वन नेशन वन स्टेट। ये सिद्धांत बड़ा प्रभावशाली रूप से वियना कांग्रेस में लागू हुआ और सिद्धांत के इसी सिद्धांत को फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के दौरान काफ़ी समर्थन भी मिला था। प्रथम विश्व युद्ध जो 1914 से 1918 हुआ, उस दौरान यही सिद्धांत को वापस समर्थन मिला। और सोचिए, 100 वर्ष के अंतर के बाद भी 1814 में नेपोलियन के बाद वियना कांग्रेस में ये सिद्धांत को प्रतिपादित करके इसे प्रभावशील ढंग से लागू किया। और फिर 100 वर्ष बाद जब विश्व युद्ध समाप्त होता है, पहला विश्व युद्ध 1914-1918, ठीक 100 वर्ष बाद, तो फिर से सिद्धांत को पूरी निष्ठा के साथ लागू करने का प्रयास किया गया और अधिकांश दुनिया देश के नेताओं ने इस सिद्धांत को स्वीकार किया। और सिद्धांत क्या था कि प्रत्येक राष्ट्रीय समुदाय का अपना एक स्वयं का राज्य हो। प्रत्येक राष्ट्रीय समुदाय, हर नेशनैलिटी का अपना एक पृथक राज्य हो, अपना एक पृथक स्टेट हो, राष्ट्रीय समुदाय का, यानी वन स्टेट वन नेशन। दूसरे शब्दों में आत्मनिर्णय की बात यहाँ पर बहुत महत्वपूर्ण हुई। क्या देश के लोगों को, राष्ट्र के लोगों को अपने स्वयं के निर्णय का अधिकार होना चाहिए? वही प्राकृतिक अधिकार। क्या राष्ट्र और राज्य की सीमाएँ एक ही होनी चाहिए? अर्थात क्या वहाँ के लोगों को ये प्राकृतिक अधिकार मिलना चाहिए कि वे अपने को सार्वभौम माने? तो आत्मनिर्णय के ये जो सिद्धांत है, इसको लेकर पक्ष और विपक्ष दोनों में काफी बहस होती रही है। किस हद तक आत्मनिर्णय का सिद्धांत परिपक्व है और लागू किया जा सकता है? अब जहाँ तक पक्ष की बात है कि आत्मनिर्णय के सिद्धांत पर जिन लोगों ने सहमति दी है, जिन्होंने इसका प्रचार किया है, उनका क्या विचार है इसको लेकर, किस आधार पे वो कहते हैं कि आत्मनिर्णय का सिद्धांत सर्वोपरि है? तो पहली बात वे कहते हैं कि उन्नति की दृष्टि से ये बहुत महत्वपूर्ण है, उस राज्य के विकास की दृष्टि से, राष्ट्र के विकास की दृष्टि से ये बहुत महत्वपूर्ण है आत्मनिर्णय का सिद्धांत, क्योंकि वहाँ के लोग जो उससे जुड़े हुए हैं, उस राष्ट्र से जुड़े हुए हैं, ये राष्ट्र के विकास के लिए सदैव तत्पर रहते हैं, विकास की बात सोचते हैं राष्ट्र के सदस्य होने के नाते। तो इसलिए आवश्यक है कि आत्मनिर्णय का सिद्धांत सर्वोपरि रखा जाए। दूसरा तर्क इनके द्वारा जो दिया जाता है वह यह कि यह सिद्धांत प्रतिनिधि शासन के लिए बहुत उपयोगी है। प्रतिनिधि शासन से क्या तात्पर्य है? लोकतंत्र में प्रतिनिधित्व बहुत महत्वपूर्ण है, जनता के प्रतिनिधि। और 19वीं 20वीं शताब्दी, 21वीं शताब्दी लोकतंत्र की शताब्दी है। जब लोकतंत्र नाम की राजनीतिक व्यवस्था को सर्वश्रेष्ठ राजनीतिक व्यवस्था माना गया है, तो जब लोकतंत्र राजनीतिक व्यवस्था है तो एक सफल लोकतंत्र वो है जहाँ समाज के सभी तबके के लोगों को प्रतिनिधित्व मिले। यदि राष्ट्र और राज्य एक नहीं होंगे तो इस पक्ष में आने वाले विचारकों का कहना है कि ऐसी स्थिति में शासन में उचित प्रतिनिधित्व नहीं मिल पाएगा यदि राष्ट्र और राज्य अलग-अलग रखे जाएं। यदि राष्ट्र और राज्य को के सिद्धांत को वन नेशन वन स्टेट के सिद्धांत को लागू नहीं किया जाएगा तो स्थिति ठीक नहीं रहेगी लोकतंत्र के लिए, राजनीतिक व्यवस्था के लिए, प्रतिनिधात्मक शासन प्रणाली के लिए। तो यदि इसे उपयोगी बनाना है, लोकतंत्र को मजबूत बनाना है, तो जरूरी है कि हम वन नेशन वन स्टेट की नीति पर अडिग रहे। तीसरा बिंदु, यदि यह सिद्धांत लागू होता है तो शक्ति संपन्न राज्य जो है, जैसे इजराइल, ऐसे राज्य ताकतवर होंगे। इस सिद्धांत से राज्य जो है वो शक्ति संपन्न होते हैं। इजराइल का उदाहरण इसलिए लिया गया है कि जितने भी इजरायली हैं, ये पूरी दुनिया में ये सब इजराइल में ही हैं। आप इजराइल नेशनैलिटी के लोगों की संख्या देश के बाहर लगभग नहीं के बराबर पाएँगे। तो वहाँ वन स्टेट वन नेशन पूर्ण रूपेण लागू है और इसीलिए इजराइल इतना शक्तिशाली है, दुनिया के सबसे बड़ी ताकतों में वो गिना जाता है। जबकि आप नक्शे में देखें कि इजराइल कितना छोटा देश है और कितनी विषम परिस्थितियों में वह देश दिन प्रतिदिन आगे बढ़ रहा है। विषम परिस्थितियाँ अंतर्राष्ट्रीय राजनीति का क्षेत्र है, जो आप अंतर्राष्ट्रीय राजनीति के अध्ययन के समय पढ़ चुके होंगे। तो आप ये जानें कि इस पक्ष के विचारकों का कहना है कि इजराइल ताकतवर इसलिए है क्योंकि वहाँ सिद्धांततः एक राष्ट्र एक राज्य की कल्पना को साकार किया गया है। चौथा बिंदु, अल्पसंख्यकों की समस्या नहीं रहती। यदि एक राष्ट्र एक राज्य का सिद्धांत लागू हो जाए तो विभिन्न देशों में जो अल्पसंख्यक के रूप में किसी राज्य या राष्ट्र से जुड़े हुए लोग रह रहे हैं, वो समस्या समाप्त हो जाएगी। अल्पसंख्यकों की समस्या वो बिल्कुल नहीं रहेगी, वहाँ कोई अल्पसंख्यक ही नहीं रहेंगे। एक ही राष्ट्र के लोग यदि वहाँ हैं तो दूसरे राष्ट्र के लोग वहाँ नहीं हैं, क्योंकि वो अपने अपने राष्ट्रों में हैं। एक राष्ट्र एक राज्य के परिभाषा के तहत, सिद्धांत के तहत। तो इसलिए जो अल्पसंख्यकों से जुड़ी जो बहुत सारी समस्याएँ जो हम दिन प्रतिदिन सुनते पढ़ते रहते हैं, वो नहीं आएंगी। और अंतिम बिंदु जो विचारक इस पक्ष में कहते हैं वो है कि एक राष्ट्र एक राज्य के सिद्धांत में साम्राज्यवाद कतई नहीं पनप सकता। ये सिद्धांत जो है ये साम्राज्यवादी विचारधारा का शत्रु है, कट्टर शत्रु है। और इस प्रकार साम्राज्यवादी विचारधारा जिसने 18वीं 19वीं शताब्दी में विश्व को तहस नहस किया, वह विचारधारा आमूलचूल रूप से नष्ट हो जाएगी, समाप्त हो जाएगी, उसका अस्तित्व ही नहीं रहेगा। और साथ ही साथ एक राष्ट्र के अंदर रहने वाले सभी लोग पूर्ण रूपेण स्वतंत्र हैं अपने विचारों के लिए। वहाँ पे जो स्वतंत्रता संबंधी जो चार्टर है, उसका पूर्ण रूपेण पालन किया जाएगा और साम्राज्यवाद साम्राज्यवाद जैसी विचारधारा ऐसी स्थिति में कतई पनप नहीं सकती। ये वो विचारधारा जिसने विश्व को 18वीं 19वीं शताब्दी में कितने ही युद्ध दिए, प्रथम विश्व युद्ध, द्वितीय विश्व युद्ध तो हैं ही, इसके अलावा बहुत से अन्य क्षेत्रीय युद्ध भी हुए और उसके पीछे भावना थी साम्राज्यवाद की भावना, जो कि राष्ट्रवाद या वन नेशन वन स्टेट की थ्योरी के खिलाफ है। ये तो हो गया आत्मनिर्णय सिद्धांत के पक्ष में विचारकों के विचार और पक्ष में दिए गए तर्क। अब इसके साथ ही एक बहुत अहम बिंदु जो देते हैं वो है, ये लोग इतिहास का उदाहरण देते हुए ये पुष्ट करने की कोशिश करते हैं कि एक राष्ट्र एक सिद्धांत, एक राष्ट्र एक राज्य या आत्मनिर्णय का सिद्धांत सर्वश्रेष्ठ सिद्धांत है। बहुत से ऐतिहासिक उदाहरण बताते हैं। बीसवीं शताब्दी में अफ्रीकी या एशियाई देशों में जो स्वाधीनता की लहर उठी, जिसका जिक्र मैंने पूर्व में किया है, जहां एक के बाद एक राष्ट्रवाद की भावना को लेकर सौ देश स्वतंत्र हुए, उसका जो आधार था वो राष्ट्रीय आत्मनिर्णय का सिद्धांत ही था। तो ऐतिहासिक दृष्टि से भी आत्मनिर्णय का सिद्धांत बहुत अहम है और ऐसी स्थिति में एक राष्ट्र एक राज्य सबसे आ, सबसे क्रांतिकारी परिवर्तन ला सकता है विश्व शांति में। बीसवीं शताब्दी में जो मैंने अफ्रीका एशिया के देशों की बात की, वहाँ जो एक के बाद एक स्वतंत्र होते गए, खासकर भारत की स्वतंत्रता के बाद 1945, 46, 47 के बाद से वहाँ लगातार अफ्रीका के देश और एशिया के देश एक के बाद एक स्वतंत्र हुए, उसके पीछे राष्ट्रवाद की ही भावना थी, राष्ट्रीय आत्मनिर्णय की ही भावना थी, राष्ट्रीय आत्मनिर्णय का सिद्धांत था। अतः इस सिद्धांत की सहायता से भारत भी स्वतंत्र हुआ, आयरलैंड, वियतनाम, इंडोनेशिया, इन्होंने अपने आज़ादी की लड़ाई इसी भावना को लेकर रखी, आत्मनिर्णय की भावना को। सतत रूप से इंडियन नेशनल कांग्रेस और उसके विभिन्न नेता इस बात का सतत रूप से, इस बात का प्रचार करते रहे, जोर देते रहे कि भारत को आत्मनिर्णय लेने की स्वतंत्रता मिलनी चाहिए, अर्थात एक राष्ट्र की के रूप में भारत को स्वतंत्रता मिलनी चाहिए। और इसमें कई देश थे, इंडोनेशिया भी उसी स्थिति में, आयरलैंड, भारत आदि आदि। इन्होंने जो लड़ाइयाँ लड़ी स्वतंत्रता की, उसका आधार ही यही था, आत्मनिर्णय का आधार। और अंत में ये सभी राष्ट्र अपनी राष्ट्रीय अस्मिता, अपनी राष्ट्रीय आइडेंटिटी, अपनी राष्ट्रीय पहचान को पाने में, बनाने में सफल हुए। तो इस प्रकार पक्ष में ये पाँच छह तर्क। अब आत्मनिर्णय सिद्धांत के विपक्ष में जो विचारक हैं वे क्या तर्क देते हैं, और उन तर्कों के तहत इनके जो तर्क हैं वो भी कोई कम गंभीर नहीं है। पहला तर्क जो देते हैं उसके पीछे उनका कहना है कि ये सिद्धांत जो है ये अव्यावहारिक है, गैर व्यावहारिक है। गैर व्यावहारिक अर्थात इसे लागू करना संभव नहीं है। इजराइल का उदाहरण तो दिया जो आज भी वर्तमान में एक राष्ट्र एक, लेकिन बाकी देश, और उसके कुछ कारण हैं। गार्नर, जिसका जिक्र मैंने पूर्व में किया था, जो एक राजनीतिक शास्त्री, राजनीतिक शास्त्र के विद्वान हैं, उन्होंने तो इस सिद्धांत को पूरी तरह खारिज किया, आत्मनिर्णय के सिद्धांत को, और उसे पूरी तरह खारिज करते हुए अस्वाभाविक बताया, अप्राकृतिक बताया, अव्यावहारिक बताया। उनका कहना था यदि इसे पूरी तरह से लागू किया तो स्विट्जरलैंड को भी तीन भागों में बांटना होगा। स्विट्जरलैंड देखिए, मैंने जिक्र किया था पूर्व में, कितना छोटा सा देश है। एक देश के रूप में फिर उसमें विभिन्न राष्ट्रीयता के लोग रह रहे हैं। एक देश के रूप में उसमें विभिन्न वंश के लोग, अलग-अलग क्षेत्रों से आए हुए लोग रह रहे हैं। लेकिन यदि ये वाला सिद्धांत लागू होता है, आत्मनिर्णय का सिद्धांत, तो फिर स्विट्जरलैंड को तीन अन्य भागों में बांटना पड़ेगा। कल्पना करिए कितना छोटा देश हो जाएगा। उसी प्रकार ब्रिटेन, वहां स्कॉटलैंड, वेल्स, ये और भी क्षेत्र हैं, वहां के वंशजों का क्या होगा? ये लोग भी अलग-अलग हो जाएंगे, ये लोग भी दो तीन टुकड़ों में बट जाएंगे। इंग्लैंड का अस्तित्व, ब्रिटेन का अस्तित्व वैसा नहीं रहेगा जैसा कि हम जानते हैं। भिन्न भिन्न देश ही बन जाएंगे। अतः इस सिद्धांत को हम पूरी तरह से खारिज करते हैं, ऐसा गार्नर का कहना था।
दूसरा बिंदु जो ये विचारक अपने तर्क में देते हैं वो है कि राष्ट्रों का निश्चित क्षेत्र कैसे परिभाषित हो, किस राष्ट्र का क्या क्षेत्र होगा। राज्य का क्षेत्र तो परिभाषित हो सकता है, लेकिन राष्ट्र का क्षेत्र, राष्ट्र की सीमाएँ, इसे बांधना, इसे परिभाषित करना ये एक बहुत बड़ी समस्या है। देखा गया है कि राष्ट्र के लोग एक निश्चित भूभाग में नहीं बसे हैं। तो आप देखें हैं, भारत के लोग पूरी दुनिया में फैले हुए हैं, इंग्लैंड के लोग बहुत जगह फैले हुए हैं, आदि आदि, ऐसे बहुत से उदाहरण हैं। और वो पूरी दुनिया में फैले हैं, बिखरे हुए हैं, छितरे हुए हैं, यानी छोटी छोटी संख्या में भी वे कई जगह रह रहे हैं। बहुत छोटी संख्या में भारतीय वेस्ट इंडीज में बसे हुए हैं, जो स्वयं में बहुत छोटा है। ऐसी स्थिति में राष्ट्रीय आत्मनिर्णय का सिद्धांत यदि लागू करते हैं तो ये एक असंभव कार्य होगा, एक बहुत ही कठिन कार्य होगा, क्योंकि राष्ट्र के लिए निश्चित भूभाग की समस्या का हल निकाल पाना संभव नहीं है। किस आधार पर आप एक राष्ट्र की सीमाओं को परिभाषित करेंगे? यदि उस राष्ट्र से जुड़े हुए लोग पूरे विश्व में यहाँ वहाँ फैले हुए हैं तो तो क्या उस उनके रहने वाले क्षेत्रों को भी भारत का हिस्सा माना जाए? ऐसा कदापि नहीं हो सकता। तो इस प्रकार इनका कहना है, इन विचारकों का, कि यह एक अव्यावहारिक प्रस्ताव है, अव्यावहारिक बात है कि आत्मनिर्णय का सिद्धांत प्राकृतिक अधिकार के रूप में देश के अंदर रहने वाले सभी लोगों को दे दिया जाए। विपक्ष में, आत्मनिर्णय के सिद्धांत के विपक्ष में जहाँ निश्चित क्षेत्र को परिभाषित करने की समस्या है, राष्ट्रों के निश्चित क्षेत्र को, वहीं तीसरा बिंदु जिसके, जिसको लेकर विपक्ष इस सिद्धांत के खिलाफ है, वो है प्रगति में बाधा। यदि आत्मनिर्णय का सिद्धांत दिया जाए, प्रतिपादित आत्मनिर्णय के सिद्धांत को लागू किया जाए, तो प्रगति में बहुत बड़ी बाधा आएगी। एक्टन, जो एक बहुत प्रसिद्ध विद्वान है, उनके अनुसार एक राष्ट्रीय राज्य प्रगति में बाधक होते हैं। एक राष्ट्रीय राज्य, यानी जो एक राष्ट्र एक राज्य में विश्वास करते हैं, वहाँ प्रगति नहीं हो पाती, बहुत बड़ी बाधा होती है। क्योंकि ऐसे राज्यों में ये अपने आप में सीमित हो जाते हैं, संकुचित दृष्टिकोण अपना बैठते हैं और बहुत नैरो माइंडेड। संकुचित दृष्टिकोण का अर्थ है नैरो माइंडेड।
मैं सर्वश्रेष्ठ ऐसी वाली भावना हो जाती है। दूसरे को हीन दृष्टि से देखने की भावना हो जाती है। और यदि दूसरे को हीन दृष्टि से देख रहे हैं तो दूसरे के विकास से कुछ सीख नहीं रहे हैं। अपने को ही सर्वश्रेष्ठ मानते हुए अपने देश को ही, अपने राष्ट्र को ही सर्वोत्तम मानते हैं, तो ये गलत है। संकुचित, नैरो माइंडेड अप्रोच, दृष्टिकोण, नजरिया हो जाता है। अन्य राष्ट्रों या अन्य राज्यों से आ, उनका कोई संपर्क नहीं रहता। क्यों? क्योंकि मैं सर्वश्रेष्ठ हूँ, अहम ब्रह्मामि वाली जो भावना ऐसी स्थिति में एक राष्ट्र एक राज्य के लोगों में आती है तो वह अपने को छोड़ के, अपने राष्ट्र को छोड़ के अन्य राष्ट्रों को हीन भावना से देखेंगे और हीन भावना होने के कारण उससे कोई संपर्क नहीं रखेंगे, उससे उसके साथ कोई तालमेल नहीं रखेंगे, उनके साथ किसी तरह का सहयोग नहीं करेंगे और तब क्या होगा? खुद की प्रगति में बाधक बनेंगे, खुद की प्रगति में रुकावट पैदा करेंगे। दूसरे शब्दों में ऐसी स्थिति में उन्हीं की स्वयं की प्रगति रुक जाती है। और इसके विपरीत यदि अनेक राष्ट्रीयता वाले राज्यों का की बात करें तो हम पाएंगे कि वहाँ पे विकास बड़ा सरल है। ऐसी तुलना में, इसकी तुलना में विकास का जो, विकास की जो दर है वो बहुत अच्छी है। विकास पाना एक सरल, तुलनात्मक दृष्टि से बहुत सरल कार्य हो जाता है, क्योंकि वे एक दूसरे की विशेषताओं को देखते हैं, एक दूसरे की अच्छाइयों को देखते हैं, उससे सीखते हैं, उसका लाभ उठाते हैं, एक दूसरे को मदद करते हैं, कोऑपरेट करते हैं और इस प्रकार पिछड़े जो राष्ट्र हैं उनका विकास जो है वह सरल हो जाता है। तो तीसरा बिंदु विपक्ष के द्वारा दिया गया अपने तर्क में, अपने पक्ष में, वो है कि यदि ऐसा होता है तो आत्मनिर्णय का सिद्धांत यदि लागू होता है तो वह राष्ट्रों की प्रगति में बाधक बनता है। पिछड़े राष्ट्र पिछड़े ही रह जाते हैं। तानाशाही का भय दिखाते हुए भी, तानाशाही के भय की बात करते हुए भी आत्मनिर्णय के सिद्धांत के खिलाफ बात करता है। तानाशाही का भय, ये चौथा तर्क है विपक्ष द्वारा आत्मनिर्णय के सिद्धांत के विरोध में। क्या है तानाशाही के भय से क्या तात्पर्य है? राष्ट्रीय राज्यों में मैं बात कर रहा हूं राष्ट्रीय राज्य, यानी जहां एक राष्ट्र एक राज्य वाला सिद्धांत प्रतिपादित करें तो ऐसे राज्यों में जातीय श्रेष्ठता का झूठा अभियान चलाया जाएगा।
अपनी जाति को सर्वश्रेष्ठ बताने का प्रयास होगा, उसके प्रति अभिमान होगा, अपने वंश को सर्वश्रेष्ठ बताने के प्रति अभिमान पैदा होगा और उन राज्यों की जो जनता है वहाँ पर इसके परिणाम स्वरूप तानाशाही प्रवृत्ति पनपेगी और विकसित होगी, बढ़ेगी। क्योंकि हम अपने को सर्वश्रेष्ठ मान रहे हैं, अपने वंश को, अपनी जाति को सर्वश्रेष्ठ मान रहे हैं। इसके कई उदाहरण आप पढ़ेंगे। और शायद तानाशाही के भय की चर्चा करते समय आपका ध्यान स्वतः हिटलर और मुसोलिनी की ओर जाएगा। हिटलर और मुसोलिनी ने यही किया था कि उन्होंने अपने वंश को सर्वश्रेष्ठ बताने का सतत और अथक प्रयास किया। आर्य वंश सर्वश्रेष्ठ, और इसीलिए यहूदी वंश के लोगों को उन्होंने नरसंहार के जरिए भारी संख्या में मारा। हिटलर उसके लिए बहुत बदनाम हुआ। पर हिटलर की सोच के पीछे क्या भावना थी? यही, एक राष्ट्र एक राज्य, राष्ट्रीय राज्य। और अपने वंश को, आर्य वंश को सर्वश्रेष्ठ बताने के लिए उसने न जाने कितने अभियान चलाए, न जाने कितनी तरह की कुचालें चली, कितना उसमें अभिमान उसने अपना पैदा किया और अपनी, अपने आर्य लोगों में पैदा करवाया जर्मनी के लोगों में। और इसका परिणाम क्या हुआ ये आप सबको मालूम है। हिटलर तानाशाह बन बैठा। तानाशाही प्रवृत्ति की यदि बात करें तो चरम सीमा पे पहुंच गई थी। और उसका मित्र मुसोलिनी जो इटली में शासक था, जो भी उसके नक्शे कदम पे चल रहा था, वो भी वैसा ही तानाशाह निकला। इसके फलस्वरूप वहां के लोगों की स्वतंत्रता जो है वो खतरे में थी। केवल आर्य लोग ही, केवल एक खास वंश के लोग ही सर्वश्रेष्ठ माने गए, बाकी सब लोग के अधिकार छीन लिए गए। सब लोगों को विभिन्न अधिकारों से वंचित कर दिया गया, उन्हें पशु स्वरूप देखा गया। स्वतंत्रता खो बैठते हैं और तानाशाही के अंतर्गत खोई स्वतंत्रता के क्या दुष्परिणाम होते हैं ये तो वहां रहने वाले, भुगतने वाले लोग ही जानते हैं। हिटलर और मुसोलिनी इन कारणों से उपजी तानाशाही के सर्वश्रेष्ठ उदाहरण हैं।
और उन्होंने तो राष्ट्रवाद और राज्य ये दोनों को एक ही नजरिए से देखने की कोशिश की और उसी का दुष्परिणाम ये रहा। इसके विपरीत अनेक राष्ट्रीयता वाले राज्यों की यदि हम बात करें तो वहाँ पे इस तरह के तानाशाही के पनपने के खतरे नहीं रहते। अनेक राष्ट्रीयता वाले राज्य, यानी ऐसे देश, ऐसे राज्य जहाँ विभिन्न राष्ट्रीयता के लोग रह रहे हों, तो वहाँ पे तानाशाही के पनपने की संभावनाएँ बहुत निम्न हैं, बहुत कम हैं, उसकी आशंका नहीं रहती। तो तानाशाही का भय इस बात को लेकर आत्मनिर्णय के खिलाफ कई विचारक हैं। पांचवा तर्क जो यह विचारकों का यह समूह देता है, और वो है कि जहाँ एक और मैंने पूर्व में बताया कि आत्मनिर्णय के सिद्धांत के तहत एक राष्ट्र एक राज्य साम्राज्यवाद को समाप्त करता है, तो इनका कहना है कि ऐसा नहीं, साम्राज्यवाद को यहाँ प्रोत्साहन मिलता है। विपक्ष का कहना है कि एक के आत्मनिर्णय के सिद्धांत की बहुत बड़ी बुराई है कि यह साम्राज्यवाद को प्रोत्साहन देता है। हिटलर का ही उदाहरण ले, मुसोलिनी का उदाहरण ले, जिन्होंने साम्राज्यवाद के नाम पर कई देशों पर हमला कर उसे कब्जा किया। एक राष्ट्र एक राज्य स्थापित होने में इस बात का भय हमेशा रहता है कि कहीं एक राष्ट्र की राष्ट्रीय संकुचित रूप राष्ट्रीयता, कहीं एक राष्ट्र की राष्ट्रीयता एक संकुचित रूप धारण करके विश्व में साम्राज्यवाद और युद्ध को निमंत्रण न दे बैठे। यानी ये वाली भावना है आत्मनिर्णय की भावना या एक राष्ट्र एक राज्य वाली भावना, ये कतई उपयुक्त नहीं है क्योंकि ये साम्राज्यवाद को प्रोत्साहन देती है। वही साम्राज्यवाद जिसका जिक्र मैंने पूर्व में किया है, 18वीं और 19वीं शताब्दी में जो पनपा और चरम सीमा पर पहुंचा, और हिटलर और मुसोलिनी इसी साम्राज्यवाद व्यवस्था के लेटेस्ट सिंबल थे। ये लोग साम्राज्यवाद के नाम पर सतत रूप से युद्ध को निमंत्रण देते थे। एक के बाद एक उन्होंने उन्नीस सौ उनचालीस से 1945 के बीच अनेकों युद्ध किए, और बल्कि उन्नीस सौ उनचालीस से पूर्व इन्होंने युद्ध करके कई क्षेत्रों को पहले अपने में अपने साम्राज्य में मिलाया। चेकोस्लोवाकिया, जकोस्लोवाकिया, पोलैंड, बल, बल्गारिया, हंगरी, ये जितने भी आप पश्चिमी यूरोप से लगे हुए पूर्वी यूरोप के देश देखेंगे, ये सबको हिटलर और मुसोलिनी ने कब्जा कर लिया साम्राज्यवाद के नाम पर। और उसके पीछे भावना क्या थी? एक राष्ट्र एक राज्य के तहत वह सुनिश्चित करना चाहता था कि उसके वंश के सभी लोग एक राष्ट्र का हिस्सा बने। इतिहास में ऐसी घटनाओं की कोई कमी नहीं है, ऐसे हजारों उदाहरण आपको मिलेंगे। इसीलिए इस सिद्धांत की बड़ी तीखी आलोचना करते हैं बहुत से विचारक कि आत्मनिर्णय का सिद्धांत एक राष्ट्र एक राज्य के तहत वहाँ के निवासियों को मिलता है। सही बात है, मिलता तो है, लेकिन ये आत्मनिर्णय के सिद्धांत के दुष्परिणाम ही हैं जिसने साम्राज्यवाद को जन्म दिया, जिसने तानाशाही को जन्म दिया, और ऐसा करते हुए उसने न जाने कितने नरसंहार को जन्म दिया। आपके अध्ययन के लिए अंतिम बिंदु विपक्ष के द्वारा अपने पक्ष में दिए जाने का, यानी एक राष्ट्र एक राज्य की विचारधारा के खिलाफ की खिलाफत करते हुए उनका क्या कहना है, अंतिम बिंदु है अंतर्राष्ट्रीय उलझनों को बढ़ाना। अंतर्राष्ट्रीय उलझनों को बढ़ाना। स्वाभाविक रूप से जब एक राष्ट्र से जुड़े हुए लोग विभिन्न देशों में रह रहे हैं, विभिन्न राज्यों में रह रहे हैं, और यदि हम राष्ट्रवाद के नाम पर उनको इकट्ठा करने की कोशिश करें तो उन देशों में अशांति फैलेगी। और एक ही देश ऐसा नहीं करेगा, कई देश यदि ऐसा करें कि राष्ट्रवाद के नाम पर वे अपने वंश के लोगों को, अपनी नस्ल के लोगों को, अपनी जाति के लोगों को इकट्ठा करने की कोशिश करें और ऐसा करते हुए विश्व के नक्शे को रीडिफाइन करें, तो निश्चित रूप से ये बहुत सारे युद्धों को, बहुत सारी अंतर्राष्ट्रीय समस्याओं को जन्म देगा, अंतर्राष्ट्रीय उलझनों को बढ़ा देगा। राष्ट्रीय आत्मनिर्णय के सिद्धांत को यदि हम पूरी तरह लागू करने की कोशिश करें तो संसार में तो न जाने कितने सारे राज्य स्थापित हो जाएंगे, छोटे बड़े छोटे बड़े। जैसा मैंने स्विट्जरलैंड का उदाहरण दिया, छोटे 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 तीन छोटे राज्यों में बढ़ जाएगा। ऐसे ही बहुत सारे हैं। आपकी जानकारी के लिए इजराइल का उदाहरण इसलिए दिया जा रहा है क्योंकि वह आज भी बड़ी शक्ति से एक राष्ट्र एक राज्य के सिद्धांत पर खड़ा हुआ है और बहुत शक्तिशाली है, लेकिन एकमात्र उदाहरण है, एक अपवाद की तरह है।
तो कहने की बात यह है कि यदि ये सिद्धांत लागू होता है या सख्ती से लागू किया जाता है एक राष्ट्र एक राज्य का सिद्धांत, तो बहुत सारे छोटे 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 राज्य पनप जाएँगे और ऐसा होने पर अंतर्राष्ट्रीय समस्याएँ और उलझेंगी ही। इस प्रकार हमने अब ये समझा कि एक राष्ट्र एक राज्य के सिद्धांत के पक्ष और विपक्ष में लोगों का क्या तर्क है। राष्ट्रीय आत्मनिर्णय की मांग को लेकर विभिन्न क्षेत्रों में क्या-क्या हो रहा है, अलग राज्यों को दर्जा दिए जाने की मांग जो की जा रही है, उस पर हम थोड़ा सा और जानें। स्पेन की ओर थोड़ा झांकें। स्पेन जो पश्चिमी यूरोप में एक देश है, वहाँ 1980 में कैटेलोनिया और बास्क, उसको स्पेन परिसंघ के अधीन स्वायत्त शासी क्षेत्र का दर्जा दिया गया। दो ये राज्यों के नाम हैं, कैटेलोनिया और बास्क। तो स्पेन जो है वो एक परिसंघ है, वहाँ पे इन दो क्षेत्रों को स्वायत्त शासी दर्जा यानी स्वायत्त शासी क्षेत्र अर्थात ऑटोनमस स्टेट का उन्हें दर्जा दिया गया। लेकिन बास्क के जो चरमपंथी लोग थे, चरमपंथी अर्थात अल्ट्रा जो अति करते हैं, तो बास्क के जो चरमपंथी लोग थे वो इस स्वायत्तता से खुश नहीं थे, वो कुछ और मांग कर रहे थे। और उनकी मांग क्या थी? पूर्ण आज़ादी। वे स्पेन से पूरी तरह से अलग होना चाहते थे, यानी शायद उनके अंदर बास्क राष्ट्रवादी भावना पनपती थी, इसलिए वो पूरी आज़ादी हासिल करके ही संतुष्ट होना चाहते थे और इसके लिए उन्होंने अभियान चला रखा था। मई 2001 में बास्क में जो चुनाव हुए, प्रांत के चुनाव, उन चुनाव में मतदाताओं ने साफ कर दिया कि वे अपने राजनीतिक लक्ष्यों के हेतु उग्रवादी और आतंकवादी गतिविधियों का समर्थन कतई नहीं करते। तो एक और जहाँ चरमपंथी बास्क की स्वतंत्रता को लेकर किसी भी हद तक जाने को तैयार थे और उसके लिए वो आतंकवादी गतिविधियों में भी लिप्त थे, उसके लिए वे उग्रवादी गतिविधियों में भी लिप्त थे, पर वहाँ जब चुनाव हुए उस क्षेत्र में 2001 में, तो चुनाव में वहाँ की जनता ने इन चरमपंथी विचारधाराओं को हटा दिया, रिजेक्ट कर दिया, अस्वीकार कर दिया।
ये लोग अपने लिए एक राष्ट्र की मांग कर रहे थे, पर ये नाजायज थी वहाँ की जनता की नज़र में, और जो तरीका अख्तियार किया था वो तो बिल्कुल ही गैर नाजायज था। इन चुनाव में नरमपंथी राष्ट्रवादी पार्टी यानी पीएनवी की विजय हुई, लेकिन दुर्भाग्य से बास्क प्रांत के कुछ लोगों ने अभी भी अलग राष्ट्र या अलग राज्य की अपनी मांग नहीं छोड़ी है और सतत रूप से इस प्रयास में लगे हुए हैं कि स्पेन से उन्हें पूर्ण आज़ादी मिले। ये भी एक राष्ट्रवादी विचारधारा का या एग्रेसिव NATIONALISM का एक उदाहरण है। दूसरी ओर हम भारत की ओर झांकें। भारत में एक क्षेत्र है मिजोरम। नक्शे में देखेंगे the land of seven sisters, जिसमें आसाम, नागालैंड, त्रिपुरा ऐसे सात राज्य आते हैं। इनमें एक राज्य है मिजोरम। मिजोरम के लोगों ने पृथक राज्य की मांग को लेकर विद्रोह किया, और वो भी सशस्त्र विद्रोह, आर्म्ड रिबेलियन, और बाद में हिंसा छोड़कर सभी विवादों को सुलझाने के लिए संवैधानिक तरीके के इस्तेमाल के लिए राजी हो गए। मैं दोहरा दूँ, मिजोरम के कुछ लोगों की मांग थी कि उन्हें सेप-, सेपरेट राज्य बनाने की स्वतंत्रता मिले। राज्य का अर्थ छत्तीसगढ़ राज्य नहीं, वो तो पहले से ही राज्य है। एक तरीके से वो पूरी स्वायत्तता, पूरी स्वतंत्रता चाह रहे थे और उसके लिए उन्होंने सशस्त्र आंदोलन भी किया, विद्रोह भी किया। लेकिन दबाव में आने पर समय के साथ बाद में उन्होंने हिंसा छोड़ दी और संवैधानिक तरीकों से अपनी मांगों के समाधान के लिए सहमत हो गए। नागालैंड को उन्नीस में भारत संघ के भीतर राज्य का दर्जा दिया गया था। सन 1925 में रामास्वामी नायनर ने तत्कालीन मद्रास प्रांत में, जिसे अब हम तमिलनाडु के नाम से जानते हैं, वहाँ पे उन्होंने एक तरीके से आत्मसम्मान आंदोलन शुरू किया था। क्या था नाम आंदोलन का? आत्मसम्मान। 1944 में मद्रास की जस्टिस पार्टी का आत्मसम्मान आंदोलन में विलय हो गया और इस प्रकार डीएमके द्रविड़ मुनेत्र कज़गम उसका निर्माण हुआ, उसका गठन हुआ। और द्रविड़ मुनेत्र कज़गम का अर्थ है द्रविड़ परिसंघ, यानी द्रविड़ लोगों के का ग्रुप। अन्नादुराई की अध्यक्षता में डीएमके की जो पार्टी थी, उसने कभी नहीं चाहा कि तमिलनाडु भारत संघ से एक अलग राज्य बने। यद्यपि उन्होंने अपने राज्य के लिए ज़्यादा स्वायत्तता की मांग रखी, अपने राज्य के लिए कुछ अतिरिक्त अधिकार, केंद्र से कुछ ज़्यादा स्वतंत्रता की मांग रखी, लेकिन भारत से अलग होने की मांग इन्होंने कतई कभी नहीं रखी। ये उदाहरण है राष्ट्रवाद के परिप्रेक्ष्य में भारत और स्पेन को लेकर।